Hello students, welcome back to biology tutorial. I am doctor Ankit Jain और हम biology ncert 11th class का सेकंड चैप्टर पढ़ रहे हैं। तो हमारा सेकंड चैप्टर है biological classification, जिसके ऊपर हमने दो वीडियो पहले बना लिए हैं, जिनमें हमने किंगडम मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई को डिटेल में डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर के उन वीडियोस को देख सकते हैं। आज हम इस चैप्टर का थर्ड और लास्ट पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे kingdom Plantae, kingdom animalia, virus, viroid, prions and lichens. तो सबसे पहले बात करते हैं किंगडम Plantae. तो किंगडम Plantae के अंदर सिंपली हम कह सकते हैं सभी प्लांट्स को इंक्लूड किया गया है। और टेक्निकली अगर हम बात करें कि हम प्लांट्स किन को मानेंगे तो सभी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है उनको हम प्लांट कंसिडर करते हैं। हमने कहा इनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है जिसकी वजह से ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, अपना फूड खुद प्रिपेयर कर सकते हैं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि मोस्टली प्लांट्स जो होते हैं वो ऑटोट्रॉफिक होते हैं। हालांकि कुछ मेंबर्स हैं जो पार्शियली हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। For example insectivorous plants. Insectivorous plants जो हैं वो अपनी नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए इंसेक्ट्स का प्रेडेशन करते हैं, कीड़ों को खाते हैं। और इसी तरह से कुछ प्लांट्स हैं जो कि पैरासाइट्स होते हैं। इंसेक्टिवोरस प्लांट्स के एग्जाम्पल हम कह सकते हैं bladderwort and Venus fly trap. तो ये ब्लेडरवर्ट और Venus fly trap insectivorous plants हैं जो अपनी नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए इंसेक्ट्स को खाते हैं। दूसरी तरफ हमारे पास कस्कुटा या जिसको हिंदी में हम कहते हैं अमरबेल, ये एक पैरासाइटिक प्लांट का एग्जाम्पल है जो दूसरे प्लांट्स से अपना न्यूट्रिशन लेता है। प्लांट्स की स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो जो प्लांट सेल होती है वो एक यूकैरियोटिक सेल होती है जिसके अंदर वेल डेवलप्ड क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। इनके अंदर सेल वॉल भी प्रेजेंट होती है जो मेनली सेल्यूलोज से बनी हुई होती है। तो ये हमने किंगडम Plantae के कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स को देखा। अब हम बात करते हैं मेंबर्स ऑफ किंगडम Plantae. तो किंगडम Plantae के अंदर हम इंक्लूड करते हैं algae, bryophytes, pteridophytes, gymnosperms and angiosperms. तो ये सभी डिफरेंट प्लांट ग्रुप्स हैं जो आपस में मिलकर के पूरा प्लांट किंगडम बनाते हैं। Algae, bryophytes, pteridophytes, gymnosperms and angiosperm. अब हम बात करते हैं life cycle of a plant. तो प्लांट्स की लाइफ साइकिल में दो डिफरेंट फेजेस होती है। एक डिप्लॉइड फेज होती है जिसे हम कहते हैं स्पोरोफाइट या स्पोरोफाइटिक फेज, और एक हैप्लोइड फेज होती है जिसे हम कहते हैं गेमिटोफाइट या गेमिटोफाइटिक फेज। ये दोनों फेज जो हैं अल्टरनेट फॉर्म में एक के बाद एक आती है।
तो जो डिप्लॉइड फेज है यानी कि स्पोरोफाइट, स्पोरोफाइट के अंदर मियोसिस होता है जिससे स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। ये स्पोर्स को प्रोड्यूस करने वाली फेज है, इसीलिए इसका नाम है स्पोरोफाइट। अब ये जो हैप्लॉइड स्पोर्स बनते हैं ये आगे जाके गेमेटोफाइट बनाते हैं। गेमेटोफाइट के अंदर माइटोसिस होता है जिससे हैप्लॉइड गैमेट्स बनते हैं। ये गैमेट्स को प्रोड्यूस करने वाली फेज है, इसीलिए हम इसको गेमेटोफाइट कहते हैं। अब ये जो हैप्लॉइड गैमेट्स बनते हैं इनका फ्यूजन होता है जिससे अगेन डिप्लॉइड फेज जाइगोट बनती है, जहां से फिर से स्पोरोफाइटिक जनरेशन स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह से प्लांट की लाइफ साइकिल में अल्टरनेट फॉर्म में स्पोरोफाइटिक और गेमेटोफाइटिक फेज आते हैं। अब स्पोरोफाइट जनरेशन की लेंथ क्या होगी, गेमेटोफाइट जनरेशन की लेंथ क्या होगी, इनका नेचर क्या होगा, कौन डिपेंडेंट होगा, कौन फ्री लिविंग होगा, ये सब प्लांट के अलग-अलग ग्रुप्स के अंदर अलग-अलग होता है। यानी कि एल्गी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स के अंदर स्पोरोफाइटिक और गेमेटोफाइटिक जनरेशन की लेंथ अलग-अलग होती है और उनका डिपेंडेंट या फ्री लिविंग होना भी अलग-अलग ग्रुप के अंदर अलग-अलग होता है। और ये जो फिनोमिना हम पढ़ रहे हैं जिसमें एक जनरेशन स्पोरोफाइटिक और उसकी नेक्स्ट जनरेशन गेमेटोफाइटिक होती है, इसे कहा जाता है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। तो किंगडम Plantae को ब्रीफ में डिस्कस करने के बाद अब हम बात करते हैं किंगडम animalia या एनिमल किंगडम, जिसके अंदर हम सभी एनिमल्स को इंक्लूड करते हैं। एनिमल्स के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स की बात करें तो ये मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं जो हेटेरोट्रॉफिक होते हैं और इनकी सेल्स के अंदर सेल वॉल्स एब्सेंट होती है। इन कैरेक्टर्स को हम फाइव किंगडम Classification के बेसिस पे अगर समझें तो हमने प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म के लिए मोनेरा किंगडम बनाया, तो इस तरह से अब बच गए सभी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को हमने दो ग्रुप में डिवाइड किया, unicellular and multicellular. Unicellular eukaryotes के लिए हमने सेपरेट किंगडम बनाया प्रोटिस्टा। तो अब हमारे पास बच गए मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोट्स, जिनको हमने तीन किंगडम में डिवाइड किया, Plantae, फंजाई और animalia. इनमें से जो मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोटिक और ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं यानी कि प्लांट्स, उनके लिए हमने सेपरेट किंगडम बनाया किंगडम Plantae. तो अब हमारे पास बच गए multicellular eukaryotic and heterotrophic organism. इसके हमारे पास दो किंगडम है, किंगडम फंजाई और किंगडम animalia. इसमें हम कहेंगे किंगडम फंजाई के अंदर सेल्स में सेल वॉल प्रेजेंट होती है और किंगडम animalia के अंदर हम कहेंगे सेल्स के अंदर सेल वॉल्स एब्सेंट होती है। तो इस तरह से एनिमल्स के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हो गए, ये यूकैरियोटिक होते हैं, मल्टी सेल्यूलर होते हैं, हेट्रोट्रॉफिक होते हैं और इनकी सेल्स के अंदर सेल वॉल्स एब्सेंट होती है। तो अब जैसा कि हमने कहा एनिमल्स हेट्रोट्रॉफिक होते हैं, यानी कि ये अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं करते, बल्कि अपने फूड के लिए ये डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट्स के द्वारा बनाए गए फूड पर डिपेंड होते हैं। यहाँ पर डायरेक्ट डिपेंडेंस का मतलब है हर्बीवोर्स एनिमल्स जो सीधे प्लांट्स को खाते हैं, और इनडायरेक्टली डिपेंड करने का मतलब है कार्निवोर्स जो प्लांट्स को तो नहीं खाते हैं पर ऐसे एनिमल्स को खाते हैं जो कि प्लांट्स को खाते हैं। तो जो हर्बीवोर्स हो गए वो अपने फूड के लिए डायरेक्टली प्लांट्स पर डिपेंड होते हैं, और जो कार्निवोर्स होते हैं वो अपने फूड के लिए इनडायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। एनिमल्स के अंदर मोड ऑफ न्यूट्रिशन की हम बात करें तो ये फूड को खाने के बाद बॉडी के अंदर एक इंटरनल कैविटी में डाइजेस्ट करते हैं। मोस्टली एलिमेंट्री कैनाल या गट के अंदर फूड का डाइजेशन किया जाता है, और जो एक्स्ट्रा फूड होता है उसको ग्लाइकोजन या फैट की फॉर्म में बॉडी के अंदर रिजर्व किया जाता है। तो एनिमल्स के केस में हमने कहा कि ये फूड को पहले खाते हैं, उसके बाद में उसको पचाते हैं, फर्स्ट इंजेशन then digestion, और इस तरह का मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहलाता है holozoic mode of nutrition. Next character है एनिमल्स का ग्रोथ पैटर्न। एनिमल्स एक पर्टिकुलर ग्रोथ पैटर्न को फॉलो करते हैं और ग्रो करने के बाद यानी कि एडल्ट में कन्वर्ट होने के बाद इनका एक डेफिनेट साइज और शेप होता है। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन का अपना साइज और शेप है, एलिफेंट का अपना साइज और शेप है, डॉग का अपना साइज और शेप है। तो सभी एनिमल्स पर्टिकुलर ग्रोथ पैटर्न के अकॉर्डिंग ग्रो करते हैं और ग्रो होने के बाद एक पर्टिकुलर साइज और शेप को एक्वायर करते हैं। अब हम एनिमल्स के हायर फॉर्म्स की बात करें, हायर एनिमल्स की बात करें, फॉर एग्जांपल कॉर्डेटा फाइलम की अगर हम बात करें तो इनके अंदर elaborate sensory and neuromotor mechanism present होता है। इसका मतलब यह है कि इनका सेंसरी सिस्टम बहुत ज़्यादा डेवलप्ड होता है। विजन के लिए हमारे पास आईज होती है, हियरिंग के लिए हमारे पास ईयर्स हैं, स्मेल के लिए हमारे पास नोज हैं, हमारी स्किन भी एक तरह का सेंस ऑर्गन होती है। तो ये तो सेंसरी ऑर्गन्स की बात हो गई। न्यूरोमोटर मैकेनिज्म की हम बात करें तो बॉडी की मसल्स और न्यूरॉन यानी कि नर्वस सिस्टम, न्यूरल सिस्टम के बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो ड्राइंग, पेंटिंग, डांसिंग ये सभी फाइन न्यूरोमोटर कोऑर्डिनेशन के एग्जाम्पल होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो एनिमल किंगडम के हायर फाइला है, जो वेल डेवलप्ड एनिमल्स हैं, फॉर एग्जांपल जो कॉर्डेट्स होते हैं, इनके अंदर सेंसरी सिस्टम और न्यूरोमोटर मैकेनिज्म दोनों बहुत ज़्यादा डेवलप्ड होते हैं। और ज़्यादातर एनिमल्स जो होते हैं इनके अंदर लोकोमोशन प्रेजेंट होता है, यानी कि ये एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक मूव करते हैं। एनिमल्स के अंदर मोस्टली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट होता है, जिसमें मेल और फीमेल एनिमल्स के बीच में कॉपुलेशन होता है, देन फ्यूजन ऑफ गैमेट यानी कि फर्टिलाइजेशन होता है, जिससे जाइगोट बनता है, जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है और एम्ब्रियो के अंदर एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट होने के बाद न्यू ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस होती है। स्टूडेंट्स, हमने किंगडम Plantae और किंगडम animalia को बहुत ही ब्रीफ में डिस्कस किया है, क्योंकि इन दोनों किंगडम्स को हम सेपरेट चैप्टर्स की फॉर्म में आगे पढ़ने वाले हैं। अब हम बात करते हैं virus, viroid, prion and lichens. अगर हम विटेकर के फाइव किंगडम Classification की बात करें तो विटेकर के फाइव किंगडम Classification के अंदर इन सभी ऑर्गेनिजम्स को डिस्कस नहीं किया गया है। फाइव किंगडम Classification के बेसिस पे हम lichen को किसी भी किंगडम के अंदर नहीं रखते हैं और इसी तरह से जो एसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म हैं जिनके अंदर सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन एब्सेंट हैं, फॉर एग्जांपल virus, viroids और prion, इन सभी को फाइव किंगडम Classification के अंदर डिस्कस नहीं किया गया है, इसलिए अब हम इन सबको सेपरेटली ब्रीफ में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं virus और एक कॉमन एग्जांपल से हम इसको इंट्रोड्यूस करते हैं। हम सभी को लाइफ में कभी ना कभी कॉमन कोल्ड या फ्लू या जिसको हम कहते हैं सर्दी जुकाम हुआ है, जो कि virus की वजह से होता है। हालांकि आजकल एक और फेमस virus है कोरोना virus, जिसकी वजह से बच्चा बच्चा virus टर्म के साथ फेमिलियर हो चुका है। virus को लिविंग ऑर्गेनिज्म के Classification में हमने कहीं भी डिस्कस नहीं किया है, क्योंकि virus को ट्रूली लिविंग ऑर्गेनिज्म कंसीडर नहीं किया जाता है, क्योंकि लिविंग ऑर्गेनिज्म की हमने एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी पढ़ी थी सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन, और virus के अंदर सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट नहीं होता है, इसलिए virus को पूरी तरह से लिविंग ऑर्गेनिज्म कंसीडर नहीं किया जाता है और इसीलिए हमने जो फाइव किंगडम्स पढ़े हैं उनके अंदर virus को डिस्कस नहीं किया है और अब हम सेपरेटली virus को ब्रीफ में पढ़ेंगे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं virus नॉन सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म होते हैं और लिविंग सेल के बाहर अगर हम बात करें तो virus जो है ये इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर के फॉर्म में होते हैं, यानी कि नॉन लिविंग पार्टिकल्स की तरह बिहेव करते हैं। और जब ये किसी होस्ट सेल को अटैक करते हैं, होस्ट सेल के अंदर एंटर कर जाते हैं, तो उस होस्ट सेल की सेल्यूलर मशीनरी को टेक ओवर करते हैं और उसकी हेल्प से virus अपने आप को रेप्लिकेट करते हैं, यानी कि खुद की मल्टीपल कॉपीज बनाते हैं और अल्टीमेटली उस होस्ट सेल को किल कर देते हैं। तो हमने देखा कि होस्ट सेल के बाहर virus नॉन लिविंग पार्टिकल्स की तरह होते हैं और होस्ट सेल के अंदर ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह बिहेव करते हैं। इसलिए virus को नॉन लिविंग भी कहा जा सकता है, लिविंग भी कहा जा सकता है और ज़्यादा बेहतर होगा हम इसे कहें connecting link between non living and living. अब हम बात करते हैं virus नाम का मतलब क्या होता है। तो virus वर्ड का मतलब होता है वीनम या पॉइजनस फ्लूइड। ये नाम दिया था दिमित्री इवानोवस्की ने 1892 में। इन्होंने टोबैको प्लांट के अंदर मोजेक डिजीज को स्टडी किया। मोजेक का मतलब होता है धब्बे या पेचेस। तो इन्होंने देखा कि टोबैको प्लांट के ऊपर, लीव्स के ऊपर पेचेस बन जाते हैं, धब्बे बन जाते हैं, इसको कहा जाता है टोबैको मोजेक डिजीज। और इस डिजीज को कॉज करने वाला जो ऑर्गेनिज्म था उसे इन्होंने नाम दिया virus, जिसका मतलब होता है वीनम या पॉइजनस फ्लूइड। ये जो virus होते हैं ये बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर को क्रॉस कर सकते हैं। इसका मतलब virus का साइज जो है वो बैक्टीरिया से भी छोटा होता है। 1898 में एम डब्ल्यू बिजेरिनेक ने इन्फेक्टेड टोबैको प्लांट से एक्सट्रैक्ट निकाला और उसको हेल्दी टोबैको प्लांट के ऊपर स्प्रे किया और देखा कि हेल्दी प्लांट्स के अंदर भी डिजीज हो गई। इस फ्लूइड को इन्होंने नाम दिया कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम। इसका मतलब होता है इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड। तो हमको याद रखना है virus नाम इवानोवस्की ने दिया था और virus को कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम कहा था बिजेरिनेक ने। नेक्स्ट साइंटिस्ट हैं डब्ल्यू एम स्टेनले। इन्होंने 1935 में virus का क्रिस्टलाइजेशन किया, virus को प्योर क्रिस्टलाइन फॉर्म में सेपरेट किया और बताया कि ये क्रिस्टल्स जो हैं ये मेनली प्रोटीन्स के बने होते हैं। अब हमें पता है कि एक स्पेसिफिक होस्ट सेल के बाहर virus इनर्ट पार्टिकल या नॉन लिविंग की तरह बिहेव करते हैं। इसका मतलब ये है virus जो हैं ये ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं। इसका मतलब एक पर्टिकुलर होस्ट सेल मिलने के बाद ही ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह बिहेव करेंगे और अगर वो पर्टिकुलर होस्ट सेल नहीं मिलती है तो ये नॉन लिविंग पार्टिकल की तरह बिहेव करते हैं।
अब हम virus के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो virus मेनली दो चीजों से मिलकर बना होता है, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड हमारे पास मेनली दो टाइप के हैं, आरएनए और डीएनए। तो virus की स्ट्रक्चर में प्रोटीन होता है, प्रोटीन के अलावा न्यूक्लिक एसिड होता है जो या तो आरएनए होता है या डीएनए होता है, और आरएनए डीएनए को ही हम कहते हैं जेनेटिक मटेरियल। तो हम कह सकते हैं virus की स्ट्रक्चर के दो पार्ट हैं, प्रोटीन और जेनेटिक मटेरियल। जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड होता है, या तो आरएनए होता है या डीएनए होता है। किसी भी virus के अंदर आरएनए और डीएनए दोनों साथ में प्रेजेंट नहीं होते हैं। इसका मतलब है virus जो है वो प्रोटीन के साथ में या तो डीएनए का कॉम्बिनेशन होता है या आरएनए का कॉम्बिनेशन होता है। इस तरह से हम virus को कहते हैं न्यूक्लियोप्रोटीन, क्योंकि ये दो चीजों से मिलकर बना है, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन। न्यूक्लिक एसिड मतलब या तो डीएनए या आरएनए, जिनको हम जेनेटिक मटेरियल भी कहते हैं। और virus का जो जेनेटिक मटेरियल होता है, यानी कि virus के जो डीएनए या आरएनए होते हैं, ये हाईली इन्फेक्शियस होते हैं। जनरली जो प्लांट सेल्स को इन्फेक्ट करने वाले virus होते हैं उनका genetic material single stranded RNA होता है, और जो virus एनिमल सेल्स को इन्फेक्ट करते हैं उनका जेनेटिक मटेरियल या तो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए या डबल स्ट्रैंडेड आरएनए या फिर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। और बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करने वाले virus, जिनको हम कहते हैं बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरियोफेज का genetic material generally double stranded DNA होता है। virus की स्ट्रक्चर में जो प्रोटीन है ये आउटर कवरिंग बनाते हैं, आउटर कोट बनाते हैं, जिसको हम कहते हैं कैप्सिड। ये कैप्सिड जेनेटिक मटेरियल को प्रोटेक्ट करता है, यानी कि बाहर प्रोटीन से बना हुआ कैप्सिड होता है जिसके अंदर virus का जेनेटिक मटेरियल या तो डीएनए या आरएनए होता है। ये प्रोटीन कैप्सिड छोटी-छोटी सब यूनिट्स से मिलकर बनता है। इन सब यूनिट्स को कहा जाता है कैप्सोमियर्स। virus की बॉडी में इन कैप्सोमियर्स का अरेंजमेंट अलग-अलग जियोमेट्रिक सिमेट्री में हो सकता है, जैसे हेलिकल अरेंजमेंट और पॉलीहेड्रल अरेंजमेंट्स। अब यहाँ हमारे पास दो डायग्राम है, diagram A and diagram B. Diagram A tobacco mosaic virus है और डायग्राम बी बैक्टीरियोफेज है, जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करने वाले virus होते हैं। अगर टोबैको मोजेक virus की हम बात करें तो यहाँ पर प्रोटीन कैप्सिड के अंदर कैप्सोमियर्स की सिमेट्री हेलिकल होती है, यानी कि ये कोइल्ड फॉर्म में अरेंज्ड होते हैं। और दूसरी तरफ बैक्टीरियोफेज के अंदर अगर हम बात करें तो यहाँ पर प्रोटीन कैप्सिड के अंदर कैप्सोमियर की सिमेट्री पॉलीहेड्रल होती है। दूसरी तरफ यहाँ हम virus की स्ट्रक्चर को भी समझ सकते हैं। बाहर जो आउटर मोस्ट कवरिंग है, जो प्रोटेक्टिंग कोट है, उसको हम कहते हैं कैप्सिड। ये कैप्सिड प्रोटीन से बना हुआ है, प्रोटीन की छोटी-छोटी सब यूनिट्स से बना हुआ है, जिनको हम कहते हैं कैप्सोमियर्स। दूसरी तरफ इस कैप्सिड के अंदर रहता है virus का जेनेटिक मटेरियल और यहाँ पर टोबैको मोजेक virus के अंदर वो जेनेटिक मटेरियल है आरएनए। दूसरी तरफ अगर हम एक बैक्टीरियोफेज की स्ट्रक्चर को समझें तो इसकी स्ट्रक्चर में कई सारे पार्ट हैं। सबसे पहला है head, then collar, then sheath, then tail fibres, जिनकी हेल्प से ये बैक्टीरिया की सरफेस पे अटैच होते हैं। ये जो हेड है ये मेनली प्रोटीन कैप्सिड से ही बना हुआ है और इस कैप्सिड के अंदर कैप्सोमियर्स का अरेंजमेंट पॉलीहेड्रल है और इसके अंदर इसका जेनेटिक मटेरियल प्रोटेक्टेड फॉर्म में रहता है। Virus से कई तरह की बीमारियां होती है, for example mumps, smallpox, herpes and influenza. इन सब के अलावा एक बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है ह्यूमन बीइंग के अंदर एड्स। प्लांट्स के अंदर अगर हम वायरल इन्फेक्शन के कैरेक्टर्स की बात करें तो वायरल इन्फेक्शन के जो सिम्टम्स प्लांट में दिखाई देते हैं वो है मोजेक फॉर्मेशन, जिसमें हमको लीफ के ऊपर धब्बे दिखाई देते हैं। इसके अलावा लीफ रोलिंग एंड कर्लिंग, पत्तियां मुड़ने लग जाती है। येलोइंग, पत्तियां पीली पड़ जाती है। वेन क्लियरिंग, इसमें लीफ के अंदर जो वेन्स होती हैं वो थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट होने लगती है। ड्वार्फिंग यानी कि ओवरऑल प्लांट जो है वो ड्वार्फ रह जाता है, उसकी हाइट कम हो जाती है। एंड स्टंटेड ग्रोथ यानी कि प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ जो है वो रिटार्ड हो जाती है। Virus के बाद अब हम बात करते हैं viroids. 1971 में टीओ डिनर नाम के साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया पोटैटो के अंदर पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर नाम की डिजीज होती है और इस डिजीज के जो इन्फेक्शियस एजेंट हैं वो virus से भी छोटे साइज के होते हैं। ये virus से छोटे साइज के हैं क्योंकि इनमें प्रोटीन कोट एब्सेंट होता है। हमने देखा था virus के अंदर बाहर प्रोटीन कोट होता है जिसके अंदर उसका जेनेटिक मटेरियल होता है, और इन नए इन्फेक्शियस एजेंट्स में हमने देखा प्रोटीन कोट एब्सेंट है और इनके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक फ्री आरएनए प्रेजेंट होता है, इसलिए इनको virus से अलग नाम दिया गया viroids. और viroids का ये जो फ्री आरएनए होता है ये लो मॉलिक्यूलर वेट आरएनए होता है, यानी कि बहुत ही छोटे साइज का आरएनए होता है।
Virus और viroids के बाद अब हम बात करते हैं prions. मॉडर्न मेडिकल साइंस में कुछ इन्फेक्शियस न्यूरोलॉजिकल डिजीजेस को डिस्कवर किया गया है, जिनका ट्रांसमिशन एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन्स के थ्रू होता है। यानी कि इन डिजीजेस के infectious agent abnormally folded proteins हैं। ये साइज में virus से भी छोटे हैं और इनको prions कहा जाता है। स्टूडेंट्स यहाँ ध्यान से समझना, virus की स्ट्रक्चर में दो पार्ट होते हैं, nucleic acid plus protein. Then हमने viroids को पढ़ा, जिनमें हमने कहा था प्रोटीन्स एब्सेंट होते हैं और सिर्फ और सिर्फ आरएनए प्रेजेंट होता है। अब हम बात कर रहे हैं prions, जिनके अंदर न्यूक्लिक एसिड एब्सेंट होते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन के बने होते हैं। Prions से होने वाली कॉमन डिजीजेज हैं बोवाइन स्पॉन्जिफॉर्म एनसेफेलोपैथी, जिसे शॉर्ट में बीएसई और कॉमनली इसे कहा जाता है मेड काउ डिजीज, और इसी से मिलती जुलती डिजीज ह्यूमन बींग्स के अंदर होती है, जिसको कहा जाता है क्रूजफेल्ड जेकब डिजीज या सीजेडी। तो केटल्स के अंदर बोवाइन स्पॉन्जिफॉर्म एनसेफेलोपैथी और ह्यूमन बींग के अंदर क्रूजफेल्ड जेकब डिजीज, ये डिजीजेज prions की वजह से होती है। Virus, viroid और prions के बाद अब हम बात करते हैं lichens. Lichens जो हैं ये एल्गी और फंजाई के बीच में सिम्बायोटिक एसोसिएशन होते हैं। सिम्बायोटिक एसोसिएशन का मतलब है जिसमें पार्टिसिपेट करने वाले दोनों पार्टनर्स को बेनिफिट होता है, यानी कि एल्गी को भी बेनिफिट होगा और फंजाई को भी बेनिफिट होगा। lichen के अंदर जो एल्गल कंपोनेंट होता है, यानी कि जो एल्गी पार्टनर होता है, उसको कहा जाता है फाइकोबायोंट, और जो फंगल कंपोनेंट है या जो फंजाई पार्टनर है उसको कहा जाता है माइकोबायोंट। तो lichen के अंदर दो चीजें हैं, एल्गी और फंजाई। एल्गी को हम कहते हैं फाइकोबायोंट और फंजाई को हम कहते हैं माइकोबायोंट। इनमें से जो फाइकोबायोंट है यानी कि जो एल्गी है वो ऑटोट्रॉफिक होती है, और जो माइकोबायोंट है यानी कि जो फंजाई है वो हेटेरोट्रॉफिक होती है। यहाँ पर एल्गी फंजाई के लिए और खुद के लिए फोटोसिंथेसिस करके फूड प्रिपेयर करती है। दूसरी तरफ जो फंजाई है वो एल्गी को शेल्टर प्रोवाइड करता है और सॉइल से वाटर और मिनरल न्यूट्रिएंट्स का एब्जॉर्प्शन करके एल्गी को प्रोवाइड करता है। इस तरह से इस एसोसिएशन में एल्गी को भी बेनिफिट होता है और फंजाई को भी बेनिफिट होता है।
lichen के अंदर एल्गी और फंजाई का एसोसिएशन इतना क्लोज होता है कि जब lichen को देखा जाता है तो ये इमेजिन करना बहुत मुश्किल होता है कि यहाँ पर दो अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिज्म एसोसिएशन में हैं, क्योंकि lichen अपने आप में एक इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म की तरह दिखाई देते हैं। हालांकि इस lichen के अंदर दो अलग-अलग तरह के, दो अलग-अलग किंगडम से बिलोंग करने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं, एल्गी और फंजाई। लाइकेन्स को पॉल्यूशन का इंडिकेटर माना जाता है क्योंकि ये पॉल्यूटेड एरिया के अंदर ग्रो नहीं करते हैं। तो अगर हम जंगल में जाएं या किसी ऐसे एरिया में जहां, जहां पर पॉल्यूशन नहीं है तो वहां पर हमको लाइकेन्स मिलेंगे, लेकिन सिटीज के अंदर जहां पर पॉल्यूशन है वहां पर lichen पूरी तरह से एब्सेंट होते हैं। स्टूडेंट्स, ये हमारा सेकंड चैप्टर biological classification कंप्लीट हो गया है। आई होप चीज़ें आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम थर्ड चैप्टर प्लांट किंगडम को डिस्कस करेंगे। Till then, happy learning. Thank you, thank you very much.